नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल लेक्टिक लोको नॉलेज में आज बात करेंगे कन्वेंशन लोकों में लगे नुमेटिक पैनल के बारे में कि नुमेटिक पैनल में क्या-क्या चीज़े लगी होती है और उनको किस तरह से ऑपरेट किया जाता है तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ड करते हैं और वीडियो स्टार्ड करने से पहले जो भी हमारे चैनल पर नए है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब पीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए ताकि आपको लोकों से संबंदित वीडियो की जानकारी मिलती रहे दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप देख सकते हैं यह कन्वेंशन लोकों का यह नुमेटिक पैनल है अब इसमें क्या-क्या चीजे लगी है उसके बारे में हम डीटेल में आपको चानकारी देते हैं सबसे पहले यहाँ उपर की तरब आप देखेंगे तो यह है डिस्टिबिटर वाल या C3W वाल इसमें यह जो हैंडल है ठीक है इसकी दो पूजिशन होती है गूड्स और पैसिंजर अभी यह पैसिंजर पूजिशन पर है अगर इसको चेंज करेंगी तो यह गूड्स पूजिशन पर आ जाएगा कि यह है डिस्टिबिटर वाल उसके बाद यहां आगे की तरफ बढ़ेंगे तो यह है लिमिटिंग वाल मतलब जो A9 से हम प्रेशर लगाते हैं तो जो ब्रेक स्लेंडर में प्रेशर जाता है 1.8 kg का वो इसी वज़े से जाता है यहां पर देखे 1.8 लिखा हुआ भी है तो आजसे करना आता है तो इससतर्व करण सक्षाफ हो जाता है यह नूर्मल कोजिशन में है यहां पर देखे भी फी मतलब जो पीएव की कौसलर रहती है Should कोईल यह पीवेफ की कोईल है जब पीवेफ दबाते हैं तो कोईल ऑपरेट होती है और ब्रेक सिलेंडर में गया हुआ प्रेशर निकाल देती है उसके बाद यहां पर आप देखेंगे यह कॉग दिया हुआ है ठीक है आर जी भी जो प्रेशर गवननर रहता है यह उसका इसल यह IP मेगनेट वाल का आदा इंची कॉक है इसी किसी नुमेटिक पैनल में एक आदा इंची कॉक और एक इंची कॉक लगता है यह आदा इंची कॉक है अभी इसी नुमेटिक पैनल में एक इंची कॉक भी IP मेगनेट वाल का लगा है तो आपको आगे वीडियो में ठीक है अब नीचे की तरफ आते हैं तो देखिए C2 रिलेवाल है कि जो ए9 के सर्कुट में भी आता है और S9 के सर्कुट में भी आता है यह सी टू रिलेवाल है उसके यहां पर नीचे की तरफ आएंगे तो देखिए यह M2B है M2B की दो पूजिशन होती है लीड और ट्रेल जब हमको नॉर्मल वर्किंग करनी होते हैं लीड पर रहता है जब डेड करना हो तो इसको ऐसे दबा के घुमा के डेड पर लिया आते हैं जब लोग को डेड वर्किंग करना होता है तब ठीक है उसके बाद यहां उप इसके बाद आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर यहां पर देखेंगे तो यह RDEB Pressure Governor है RDEB Pressure Governor के यहां पर यह जो है Air Stainer है जो आगे शिस्टम में भेजता है यह Air Stainer है पर यहां पर आएंगे यह एपी का इसलेटिंग कोखे फीड पाइप का इसलेटिंग कोखे जो 6 kg प्रेशर हमारे लोकों में आता है तो जब लोकों डेड करना रहता है तो इसको हम बंद करते हैं इस तरह से वो जब नॉर्मल लोकों वर्किंग करता है तो यह open position इसकी इस तरह से open position रहती है उसके just pass में यहाँ पर यह जो coil लगी है इपी मेगनेट वाल बोलते हैं ठीक है तो यह जो coil लगी है यह IP मेगनेट वाल की electric coil है IP मेगनेट वाल जो लगता है उसकी electric coil है उसके बाद वीडियो में आगे बढ़ते हूं आपको बता रहे हैं यह जो आप देख रहे हैं वाल यह airflow measuring वाल है लोकों में जो airflow indicator लगा रहता है जब भी वीपी पर से drop करते हैं तो airflow indicator डेविट होता है वो इसी वाल की कारण होता है airflow measuring वाल है इसके पास में यहां देखिए यह देख सकते हैं आप यह यह magnet wall है जब भी हम वीपी को fast charge करना चाते हैं fast race से वीपी को charge करना चाते हैं तो 90 mm का बड़ा hole जब वीपी एस डबलू स्वीच को दबाएंगे तो 90 mm का hole हो जाता है और वीपी fast race से charge होता है तो यह magnet wall है यहां पर यह देखेंगे तो यह feed wall है 6 kg का जो एपी pressure लोकों में रहता है वो इसी wall के कारण देता है इसको बोलते हैं feed wall यहां नीचे की तरफ देखेंगे तो यह एपी का incoming isolating cock है उपर की तरफ हमने जो दिखाया था यह वाला यह एपी का outgoing isolating cock है और नीचे वाला एपी का incoming isolating cock है तो लोकों का जब भी dead करना है तो इन दोनों को बंद करना जरूरी होता है उसके बाद यहां आगे की तरफ यहां बढ़ेंगे तो यह है double check wall double check wall मतलब जब लोकों में A9 और S9 दोनों एक साथ apply करेंगे तो जिस भी break का pressure ज़्यादा रहेगा वो double check wall उसको आगे break cylinder में भेजेगा यहां पर देखिए यह weed wall की coil है electromagnetic coil weed wall की ठीक है और weed wall में कहीं leakage हो जाता है तो उसके लिए उसी को उपर यह isolating cock दिया है weed wall का isolating cock दिया हुआ है इस तरफ आगे की तरफ बढ़ेंगे तो यहां पर यह RGCP governor लगा है जो compressor को cut in cut out करता है देखिए यह rating लिकी 8 से 9 kg 8 पर cut in होगा 9.5 पर cut out होगा automatic इस RGCP के through automatic panel में सबसे नीचे की तरफ आप यहां देखेंगे यह R6 wall है R6 जो airflow के circuit मे लगा रहता है एक airflow measuring wall हमने बताया था और यह R6 wall है देकि यह airflow measuring wall इधर लगावा है उसी के just pass में नीचे की तरफ R6 wall लगावा है जो airflow circuit में काम आता है उसके बाद आप यहां देखेंगे तो यह RGF pressure governor है यह भी airflow के circuit में लगा रहता है यह P1 pressure switch है P1 pressure switch autofacial light के circuit में लगा रहता है और इधर यहां पे देखेंगे तो यह P2 pressure switch है यह दोनों ही autofacial light के circuit में लगे रहते हैं जब भी हम BP को drop करते हैं A9 द्वारा तो autofacial light नहीं जले उसके लिए इन दोनों के contact अलग-अलग way में यूज़ किये हैं और RS वाल जब खोलते हैं तो autofacial light जले उसके लिए इनका contact अलग-अलग यूज़ किया गया है उसकी detail में वीडियो हम आपको बाद में बना कर बताएंगे तो दोस्तों आज हमने आपको convention loco में लगे numatic panel के बारे में पूरी detail में जानकारी दी है और इससे संबंदित कुछ भी आपको doubt हो तो आप comment करके हमको पूर्च सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like कीजिए और हमारे channel को subscribe कीजिए